साथियों, आज फिर हम आपके सामने उपस्थित हैं। तो जो भी हिंदी ऐच्छिक विषय के छात्र हैं कक्षा ग्यारह के, आप सभी से अनुरोध है कृपया आप लोग ऑनलाइन आ जाइए, पेज से कनेक्ट हो जाइए, ताकि आज हम आपको प्रेमचंद की कहानी ईदगाह का दूसरा पार्ट जो है वो हम दिखा सकें, सुना सकें, बता सकें और ईदगाह कहानी पर हम आगे बढ़ सकें। तो सभी छात्र छात्राओं से अनुरोध है कि कृपया आप ऑनलाइन आएँ और इस पेज के ऊपर आप वॉच करें। लाइव क्लास अभी होने वाली है। हम अपने संसाधनों के साथ तैयार हैं। ईदगाह कहानी का दूसरा भाग हम आज प्रस्तुत करेंगे। एक भाग कहानी का हम कल देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं। उसमें हमने प्रेमचंद जी का परिचय भी देख लिया है। आज हम उससे आगे बढ़ेंगे। तो जितने भी साथी हमारे हैं, जो हमारे छात्र छात्राएँ हैं, कृपया ऑनलाइन ऑनलाइन आ जाइए ताकि आज की कक्षा जो है हम प्रारंभ कर सकें। जो छात्र हमें वॉच कर रहे हैं प्लीज कंटिन्यू करें। आज हम प्रेमचंद जी की कहानी ईदगाह का दूसरा भाग प्रस्तुत करेंगे। उम्मीद है कल जो वीडियो लाइव किया गया था वो आप लोगों ने देखा होगा और आज की कनेक्टिविटी भी बेटर होगी। सभी को आवाज़ आ रही होगी। अगर आवाज़ से संबंधित कोई इश्यू है तो कृपया कमेंट करें ताकि हम यहाँ रिसेट कर सकें। तो पुनः आप सभी से अनुरोध है कि आज की कक्षा में आप सभी जो है हाजिर हों ताकि हम लोग जो है अपनी क्लास को कंटिन्यू कर सकें।
जो साथी हमारे साथ जुड़ सके हैं, और एक बार पुनः सभी को मेरा नमस्कार। उम्मीद है लॉकडाउन के इस पीरियड में आप सभी स्वस्थ होंगे, घर के अंदर होंगे, पूरी सावधानी आप रख रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं लेकर प्रस्तुत हूँ ईदगाह कहानी का दूसरा भाग। कल हमने प्रेमचंद जी के जीवन के बारे में जाना, हमने जाना कि कितनी कठिनाई उन्होंने अध्ययन किया और अध्ययन से लेकर लेखन तक का उनका सफर कैसा रहा, कैसे उन्होंने कहानियों को समाज के यथार्थ के साथ जोड़ा, साहित्य की धारा जो सौंदर्य को लेकर चल रही थी उस सौंदर्य को उन्होंने समाज का सौंदर्य बनाया और अपनी कहानियों, उपन्यासों, अपने प्रेरक विचारों के माध्यम से प्रेमचंद जी ने हिंदी साहित्य को एक नया मार्ग प्रशस्त किया। बहुत सारी कहानियां उन्होंने लिखी। प्रेमचंद जी ने लगभग 300 कहानियां लिखी। मानसरोवर के आठ भागों के अंदर उनकी कहानियां संकलित की गई हैं। गुप्त धन के दो संग्रह भी आ चुके हैं। ये तमाम कहानियां उनकी जो हैं आदर्शोन्मुखी, यथार्थवादी, आदर्शोन्मुखी यथार्थवादी कहानियां हैं। जैसा कि कल मैंने बताया था कि अगर प्रेमचंद की प्रारंभिक कहानियों से लेकर 1936 में उनकी आई जो अब तक की अंतिम कहानी मानी जाती है कफन, अगर आप इसे देखेंगे तो एक अंतर यात्रा जो है प्रेमचंद लेकर के चल रहे हैं। 1901 के आसपास उन्होंने लेखन स्टार्ट किया था। मैंने कल आपको बताया था कि 1901 के आसपास जो है वो उपन्यास लिखने लग गए थे। तिलिस्म होशरुबा उस समय वो उर्दू के अंदर पढ़ते थे और एक में उन्होंने एक उपन्यास लिखा, उसके बाद 1904 के अंदर एक उपन्यास आया। हाँ, कहानियों से वो जो है लिखी उन्होंने काफी, लेकिन 1907 में जब जमाना के अंदर उनकी कहानियां छपी तब वो हमारे सामने आए। तो यह एक यात्रा जो है धनपत राय की यात्रा भी है, जो धनपत राय उर्दू के अंदर नवाब राय के नाम से लिखते हैं। उनके ऊपर सोजे वतन की कहानियां आने के बाद बैन लगाने के प्रयास किए गए, बैन लगा भी उनके ऊपर, सोजे वतन की प्रतियों को लाकर जलाया भी गया। इन तमाम वाकयात के बाद जो है उन्होंने हिंदी में अपनी कलम थामी और जब से उन्होंने हिंदी के अंदर लिखना प्रारंभ किया उसके बाद लगातार अनवरत उन्होंने एक से एक बेहतरीन कहानियां हिंदी साहित्य को दी, एक से एक बेहतरीन उपन्यास उन्होंने हिंदी साहित्य को दिए। गोदान आज भी हिंदी साहित्य के अंदर मील का पत्थर उपन्यास माना जाता है। तो ऐसे ही एक कहानीकार, उपन्यासकार, साहित्यकार, लेखक, संपादक प्रेमचंद की ईदगाह कहानी आज हम पढ़ेंगे। थोड़ा सा अगर मैं उसको रिवाइज करूँ, जो कल हमने कल के वीडियो के अंदर जो दिखाया है, तो कहानी शुरू होती है, कहानी के कैरेक्टर्स आते हैं, उन कैरेक्टर्स के अंदर एक बच्चा है हामिद। ईद का त्योहार है, ईदगाह जाने के लिए सभी मचल रहे हैं क्योंकि ईदगाह के अंदर एक बड़ा उत्सव, एक बड़ा मेला जो है भरने वाला है। सभी बच्चे जो हैं वहां पर जाने के लिए उत्सुक हैं। वो अपने माता पिता के साथ वहां जाने की तैयारियां कर रहे हैं। कहानी का मुख्य किरदार है हामिद। हामिद के माता और पिता दोनों ही नहीं रहे। हामिद जो है वो अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। चूंकि माता पिता नहीं रहे, हामिद के पिता का नाम आबिद था और आबिद के न रहने के बाद उनकी घर घर की आर्थिक स्थिति जो है वो बेहद डामाडोल हो जाती है। अमीना बाई के पास बमुश्किल पचास पैसे इकट्ठे होते हैं, जिनमें वो दो पैसे का दूध लाने की सोचती है, तीन पैसे जो है वो सोचती है कि मैं हामिद को दूं ताकि मेले से हामिद कोई खिलौना या कुछ खा पी ले, और पांच पैसे वो अपने पास बचा कर रखना चाहती है क्योंकि उसे सवैयां भी लानी है, बाकी लोगों को जो है बांट करके खिलाना भी है। इधर बाल सुलभ जो दोस्त हैं हामिद के, उनकी इच्छाएं जो हैं वो हैं, उसमें महमूद है, मोहसिन है, नूर है, समी है, ये सभी जो बच्चे जो हैं वो हामिद के साथ जाने की तैयारियां कर रहे हैं। कहानी को हम इससे आगे बढ़ाते हैं। कल तक हमने यहाँ तक की कहानी देख ली थी और आज हम इसको कहानी को यहाँ से आगे बढ़ाएंगे। मैं कोशिश करूंगा कि जो मैं रीड करता हुआ जाऊंगा वो आपको भी जो है दिखाई दे। कोशिश है मेरी कि आज आप जो है उस कहानी के शब्दों की ओर भी जो है ध्यान दें। और दूसरी बात की कल मैंने आपको बताया था कि तहरीर करके एक कार्यक्रम आया था, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियों, उनके उपन्यासों के ऊपर दूरदर्शन ने एक श्रृंखला, एक सीरीज जो है बनाई थी, जिसे तहरीर के नाम से प्रकाशित किया गया था। कल उस तहरीर के अंदर ईदगाह कहानी का लिंक जो है वो मैंने अपने पेज के ऊपर जो है शेयर किया था। उम्मीद है आप लोगों ने उसे देखा होगा। नहीं देखा है तो प्लीज देखिए। ईदगाह कहानी तहरीर की उस कड़ी को देखने के बाद आपको एकदम से समझ में आ जाएगी। बेहद जरूरी है कहानी, उस बहुत अच्छा अभिनय जो है उसके अंदर किया गया है। बहुत उत्सुकता बनेगी कहानी को आपको पढ़ने की, और कहानी जो हम आज आपके समक्ष लेकर हैं वो कहानी तहरीर के उस एपिसोड से एकदम आपको क्लियर हो जाएगी। यहाँ मैंने आपको कल भी बताया था कि एनसीईआरटी बुक्स करके जो ऐप है, वहाँ से भी आप इन किताबों को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा ई पाठशाला करके जो ऐप है, वहाँ से भी आप इन किताबों को प्राप्त कर सकते हैं। मैं वापस आपको जो है लेकर के जाऊँ कहानी के ऊपर तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये दिखाई भी देगा और हम जो है उसका वाचन जो है वो आपको सुनाएँगे भी। थोड़ी सी क्लैरिटी वाली समस्या यहाँ आ सकती है, लेकिन सोमवार तक जो है हम लोग इस कनेक्टिविटी वाली प्रॉब्लम को भी जो है दूर करने का प्रयास करेंगे। उम्मीद है कि आपको जो टेक्स्ट है वो दिखाई दे रहा होगा। तो कहानी हमने कल यहाँ तक पढ़ ली थी कि पाँच पैसे जो है हामिद के दादी अमीना जो है वो अपने बटुए में रख लेती है। तीन पैसे हामिद को दे दिए जाते हैं और दो आने पैसे का दूध ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पर जो अन्य गाँव के समाज के जो लोग हैं, जैसे धोबन है, नाइन है, मेहतरानी है और चूड़ीहारिन है, वो सभी आएँगी और सभी को सेवैयाँ चाहिए। और सेवैयाँ भी उन्हें अच्छी मात्रा में चाहिए क्योंकि थोड़ी जो है मात्रा वो किसी को अच्छी नहीं लगती है। ज़िंदगी खैरियत से रहे तो उनकी तकदीर भी तो उन्हीं के साथ है, बच्चों को खुदा सलामत रखे, दिन भी कट जाएँगे। यहाँ तक की बात जो है कल हमने की थी, आज की बात हम जो है उससे आगे करेंगे। गाँव से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था। कभी सब के सब दौड़कर आगे निकल जाते, फिर कभी किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतज़ार करते। यह लोग क्यों इतना धीरे धीरे चल रहे हैं? हामिद के पैरों में तो जैसे पर लग गए हैं। वह कभी थक सकता है, शहर का दामन आ गया, सड़क के दोनों ओर अमीरों के बगीचे हैं। बच्चे जो हैं वो हामिद के साथ, अन्य बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा है और बच्चे हैं बाल सुलभ हरकतें करते हुए कभी कोई उससे दौड़ करके आगे निकल जाता है, कभी कोई और अगर दौड़ के आगे चला गया तो किसी छायादार पेड़ के नीचे खड़े होकर फिर वो अपने साथ वालों का इंतज़ार करते हैं। हामिद को ऐसा लगता था कि सारे लोग जो है इतने धीरे धीरे क्यों चल रहे हैं, उसके पैरों में तो मानो पर लग गए थे। पर लगना मतलब कि एकदम जैसे वो उड़ते हुए जल्दी से जो है पहुँच जाना चाहता है। वो कभी थक सकता है, शहर का दामन आ गया है, सड़क के दोनों ओर, अब चूँकि शहर है और गाँव और शहर के बीच का ये भेदभाव और जो आर्थिक असमानता का जो चित्रण है, वो प्रेमचंद यहाँ कर रहे हैं कि सड़क के दोनों ओर अमीरों के बगीचे, वहाँ अमीर लोग हैं और दोनों ओर उन्होंने अपने बगीचे लगा रखे हैं। पक्की चार दीवारी बनी हुई है और दोनों तरफ़ जो है उन बगीचों के बाहर जो है एक चार दीवारी उन्होंने बना रखी है। वहाँ पेड़ हैं, पेड़ों में आम और लीचियाँ लगी हुई हैं। कभी कभी कोई लड़का कंकड़ी उठाकर आम पर निशाना लगाता है, माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है, लड़के वहाँ से एक फरलांग पर हैं, खूब हंस रहे हैं, माली को कैसा उल्लू बनाया। तो ये जो बाल सुलभ, बाल चंचल जो स्थितियाँ हैं कि बच्चे जो हैं वहाँ जा रहे हैं, वो देख रहे हैं जहाँ पेड़ों के ऊपर आम और लीचियाँ लगी हुई हैं। कभी कभी कोई लड़का जो है वो परेशान करने के लिए माली को वो क्या करता है कि एक कंकड़ उठा करके आम की तरफ़ जो है फेंक देता है। माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है, लड़के वहाँ से एक फरलांग दूरी के ऊपर हैं तो वो माली को उल्लू बना करके जो है वो हँसते हैं। बड़ी बड़ी इमारतें आने लगी। यह अदालत है, यह कॉलेज है, यह क्लब घर है। शहर आया तो गाँव के अंदर की इमारतों और शहर की इमारतों के भेद भी नज़र आए। अदालत दिखाई दी, कॉलेज दिखाई दिया, क्लब घर जो है दिखाई दिया। इतने बड़े कॉलेज में कितने लड़के पढ़ते होंगे? सब लड़के नहीं हैं जी, सब लड़के नहीं हैं जी, बड़े बड़े आदमी हैं, सच, उनकी बड़ी बड़ी मूछें इतने बड़े हो गए, अभी तक पढ़ने जाते हैं, न जाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर। हामिद के मदरसे में दो तीन बड़े बड़े लड़के हैं, बिल्कुल तीन पौड़ी के हैं। कि देखिए कि यहाँ जो बड़े लोगों की जो उच्च मानसिकता है उसके ऊपर प्रेमचंद जो है व्यंग करते हैं और जो लगातार जो है अध्ययनरत हैं वो यह बताना चाहते हैं कि शहर के अंदर ये जो बड़े बड़े लोग हैं और उनके जो बड़े बड़े ख्वाब हैं, उन बड़े ख्वाबों के ऊपर ये तंज कसा जा रहा है। हामिद के गाँव में भी मदरसे के अंदर लड़के हैं जो बड़े बड़े लड़के हैं, लेकिन वो दो कौड़ी के नहीं, वो तीन कौड़ी के हैं। कैसे? कि रोज मार खाते हैं, काम से जी चुराने वाले हैं। कि जो काम से जी चुराकर मेहनत नहीं करना चाहते हैं और वो जो अध्ययन का सहारा लेकर कामचोर बन जाते हैं, ये उनके ऊपर जो है प्रेमचंद व्यंग कर रहे हैं। इस जगह भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या, और यहाँ पर जो पढ़ने वाले लोग हैं वो भी वैसे ही लोग होंगे और क्या। क्लब घर में जादू होता है, सुना है यहाँ मुर्दे की खोपड़ियाँ दौड़ती हैं।
और बड़े बड़े तमाशे होते हैं, पर किसी को अंदर नहीं जाने देते। और यहाँ शाम को साहब लोग खेलते हैं बड़े बड़े आदमी खेलते हैं, मूछों, दाढ़ी वाले और मेमे भी खेलती हैं, सच, हमारी अम्मा को वह दे दो, क्या नाम है? बैट। तो उसे पकड़ ही न सके, घुमाते ही लुढ़क जाए। यहाँ क्लब घर का जादू और उसके बारे में गाँव के अंदर जो चलने वाली जो वार्तालाप, बच्चे जो हैं वो किस तरीके से वो देख रहे हैं कि शहर के अंदर जो चीज़ें होती हैं, वो चीज़ें कानों सुनी होकर के किस रूप में जो है वो गाँव तक पहुँचती है। तो वो उसका चित्रण जो है किया गया है और क्लब घर के अंदर जहाँ पर पुरुष और महिलाएँ बड़ी और मेमे भी खेलती हैं तो पुरुष और महिलाएँ जो हैं उनको वो सोचता है कि अगर ये बैट अगर हमारी अम्मी को अगर दे दिया जाए तो वो तो उसे पकड़ भी ना सके और घुमाते ही शायद लुढ़क जाए। तो मोहसिन महमूद ने कहा, हमारी अम्मी जान का तो हाथ कांपने लगे, अल्लाह कसम। मोहसिन बोला, चलो, मनो आटा पीस डालती है, जरा सा बैट पकड़ लेगी तो हाथ कांपने लगेंगे, सैकड़ों घड़े पानी रोज निकालती है, पानी घड़े तो तेरी भैंस, पाँच घड़े तो तेरी भैंस पी जाती है, किसी मेम को एक घड़ा पानी भरना पड़े तो आँखों तले अंधेरा छा जाए। तो मोहसिन ने कहा कि नहीं, मनो आटा, मन यानी कि लगभग एक मन में चालीस किलो होता है, तो उससे पहले आ, मापने का जो सेर, धड़ी, पसेरी, मन, ये माप के जो है जैसे आजकल किलोग्राम में है, ये ठीक वैसे ही और माप का एक इकाई है जिसे मन कहते हैं। तो मनो आटा पीस यानी कि बहुत सारा आटा जो है वो पीस डालती हैं और बैट पकड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा, हाथ थोड़ी ना कांपने लगेंगे। सैकड़ों घड़े पानी गाँव से कुएँ से पानी खींचकर वो निकालती हैं और पाँच घड़े पानी कम से कम तो उनकी भैंस पी जाती है। अगर किसी एक मेम को एक घड़ा अगर पकड़ा दें शहरी महिलाओं की कमजोरी के ऊपर कि वो गाँव की महिलाओं की अपेक्षाकृत जो है शारीरिक बल में शहर की महिलाएँ कमजोर होती हैं, उनके ऊपर व्यंग कर रहे हैं कि अगर किसी को एक घड़ा पानी भरना पड़े तो उनकी आँखों के तले अंधेरा छा जाए, उनको चक्कर आ जाए, हो सकता है कि वो गश खाकर गिर भी पड़े। महमूद, लेकिन दौड़ती तो नहीं, उछल कूद तो नहीं सकती, लेकिन यहाँ जो खेल है इसके अंदर दौड़ना है, उछल कूद है, वो तो नहीं कर सकती। मोहसिन, हाँ उछल कूद नहीं सकती, लेकिन उस दिन मेरी गाय खुल गई थी और चौधरी के खेत में जा पड़ी थी।
तो अम्मा इतनी तेज दौड़ी कि मैं उन्हें पा न, न पा सका। सच। मोहसिन कहते हैं कि हाँ एक दिन जो है मेरी गाय खुल गई थी और चौधरी के खेत के अंदर जा चली गई थी तो अम्मा एकदम इतनी तेज़ी से दौड़ते हुए वहाँ पहुँचती है कि मैं जो है उनको पकड़ नहीं सका। पा नहीं सका मतलब मैं उनको पकड़ नहीं पाया और मुझसे दौड़ते हुए, बहुत तेज़ी से दौड़ते हुए आगे चली गई। आगे चले, हलवाइयों की दुकानें शुरू हुई। आज खूब सजी हुई थी, इतनी मिठाइयाँ कौन खाता है? देखो ना एक एक दुकान पर मनो होंगी, सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं। अब्बा कहते हैं, आधी रात को एक आदमी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बचा होता है, वह तुलवा लेता है और सचमुच के रुपए देता है। बिल्कुल ऐसे ही रुपए। ये भी अगर आप देखें कि किस तरीके से बच्चे जो है शहरी चकाचौंध के अंदर जाते ही जो है उनकी आँखें जो हैं वो फूल जाती हैं और वो चारों तरफ़ जो है देखने लग जाती हैं। गए तो आगे उनको हलवाइयों की दुकानें दिखी, उन हलवाइयों की दुकानों के ऊपर जो है बहुत सारी मिठाइयाँ सजी हुई थी और वो सोचते हैं कि मिठाइयाँ कौन खाता होगा, क्योंकि एक एक दुकान के ऊपर मनो मनो मतलब वही किलो से किलो जो है बहुत सारे मिठाइयाँ रखी हैं। तो सुनी सुनाई बातें जो बच्चे आपस में जो बातचीत करते हैं वो वहाँ पर बताते हैं कि अब्बा कहते थे कि आधी रात को एक दुकान के ऊपर जो है ये जिन्नात आते हैं और जो माल उनका बच जाता है वो माल वो तुलवा लेते हैं और सचमुच के रुपए दे करके वो उनसे खरीद कर ले जाते हैं। ये गाँव के अंदर जिस तरीके का वार्तालाप जो है बच्चों के बीच चलता है, वो वार्तालाप जो है बाल सुलभ वार्तालाप ये है और यहाँ कर रहे हैं बच्चे। हामिद को यकीन ना आया, ऐसे रुपए जिन्नात को कहाँ से मिल जाएँगे? कि ये हामिद को यकीन नहीं आया कि जिन्न जो हैं, जो फरिश्ते, जो जिन्नात जो आते हैं, उनको ये सचमुच के रुपए मिल कहाँ से जाते होंगे? क्योंकि यहाँ तो गाँव की जो गरीबी है, उस गरीबी के अंदर एक एक पैसा एक एक पाई जो है, वो श्रम से, वो मेहनत से कमाई जाती है और इन जिन्नों को बिना मेहनत किए ये पैसे कहाँ से मिल जाते हैं? आप देखिए, शहर के अंदर बहुत सारे लोग बहुत सारी मिठाइयों की दुकानों के ऊपर खड़े रहते हैं। कितनी जो है कमाइयाँ उनकी होती हैं, किलो के किलो मिठाइयों के डब्बे जो है रोज शाम को पैक करा करके जो है कुछ अपने घर लेके जाते हैं, कुछ गिफ्ट करते हैं। तो जो करप्शन जो फैला हुआ है और उस करप्शन से जो बड़े जो बने हुए लोग हैं, तो वो यहाँ पर जो है उनको जिन्नात के रूपक के माध्यम से प्रेमचंद स्पष्ट करना चाह रहे हैं।
हामिद को यकीन न आया, ऐसे रुपए जिन्नात को कहाँ से मिल जाएँगे? मोहसिन ने कहा, जिन्नात को रुपयों की क्या कमी? जिस खजाने में चाहें चले जाएँ। लोहे के दरवाजे तक उन्हें नहीं रोक सकते जनाब। आप हैं किस फेर में? हीरे जवाहरात तक उनके पास रहते हैं, जिनसे खुश हो गए उसे टोकरो जवाहरात दे दिए। अभी यहाँ बैठे हैं, पाँच मिनट में कलकत्ता पहुँच जाएँ। अब देखिए कि किस तरीके से जो है, किस बारीकी के साथ जो है सरकारी जो कार्यालय हैं और उनके अंदर कार्य करने वाले जो लोग हैं, जो भ्रष्ट लोग, उनके ऊपर प्रेमचंद ने बड़ी खूबसूरती से रूपक बांधते हुए व्यंग किया है कि जो जिन्नात जो हैं, ये हमारे समाज के जो भ्रष्ट लोग हैं, ऐसे लोगों को जो है रुपयों की क्या कमी होगी? किसी भी खजाने के अंदर चले जा सकते हैं, कितने ही करोड़ों रुपए जो है वो अप इसी तरह जो है भ्रष्ट कमाई से जो है इकट्ठा कर लेते हैं, जो अपने पास यहाँ लेकर के बैठे रहते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों के पास जो है कभी किसी चीज़ की कमी नहीं हो सकती और थोड़ा सा जो है उसको सच्चाई बांधने के लिए कहते हैं कि ये जिन्नात ऐसे हैं कि अभी यहाँ हैं तो कभी कहाँ कभी कहाँ ये जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ये बाल सुलभ वार्तालाप के साथ कहानी जो है लगातार हमारी आगे बढ़ती हुई जा रही है। आगे हामिद फिर पूछता है, हामिद ने फिर पूछा, जिन्नात बहुत बड़े बड़े होते होंगे? मोहसिन ने कहा, एक एक आसमान के बराबर होता है जी, ज़मीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सिर आसमान से जा लगे, मगर चाहे तो एक लोटे में घुस जाए। अगर आपने अलिफ लैला की कहानी सुनी हो तो अलादीन जो चिराग रगड़ता है, उस चिराग के अंदर से जो है वो जिन निकलता है और वो कोई भी आकार जो है जिन धारण कर लेता है। तो यहाँ ठीक वैसे ही एक रूपक जो है कि जिन्न जो है वो एक आसमान के बराबर भी हो सकता है, ज़मीन पे खड़ा हो तो इतना बड़ा हो सकता है उसकी, उसका सर जो है जाकर के कहाँ टकराए, आसमान के जा लगे और चाहे तो वो एक लोटे में घुस जाए। हामिद, लोग उन्हें कैसे खुश करते होंगे? कोई मुझे वह मंत्र बता दे तो एक जिन्न को खुश कर लो। मोहसिन, अब यह मैं तो नहीं जानता, लेकिन चौधरी साहब के काबू में बहुत से जिन्नात हैं। कि उन्होंने कहा कि अब ये चीज़ तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन गाँव के अंदर जो चौधरी है उनके काबू में बहुत से जिन्नात है। कोई चीज़ चोरी जाए, चौधरी साहब उसका पता लगा देंगे और चोर का नाम भी बता देंगे। जुमराती का बछुआ उस दिन खो गया था, तीन दिन हैरान हुए, कहीं ना मिला, तब झक मारकर चौधरी के पास गए। चौधरी ने तुरंत बता दिया, मवेशी खाने में है और वहीं मिला। जिन्नात आकर उन्हें सारे जहान की खबरें दे जाते हैं। यहाँ आप देखिए कि मोहसिन जो है वो उनको बताता है कि जो चौधरी जो है, जो गाँव के चौधरी जो हैं, वो उन जिन्नों को काबू में रखते हैं। गाँव के अंदर कहीं कोई चीज़ अगर चोरी हो जाए तो वो उसको जो है कौन बता देंगे? चौधरी साहब बता देंगे। एक बार ऐसे ही जुमराती जो है, उनका जो जुमराती नाम है, उनका बछुआ, बछड़ा खो गया था तो वो तीन दिन से खूब परेशान हुए, झक मार के परेशान होकर जो है वो चौधरी के पास गए और चौधरी ने उन्हें तुरंत बताया कि अरे आप जो है मवेशी खाने के अंदर चले जाइए, मवेशी खाने के अंदर जब आप जाएँगे तो वहाँ पर आपको आपका जो है बछड़ा दिखाई दे जाएगा। और उनको वो वहीं पर मिला ही, मवेशी खाने के अंदर ही जो है उनको उनका बछड़ा मिला। तो उन्होंने कहा कि जिन्न जो है आकर के चौधरी साहब को ये खबरें दे जाते हैं। आप इसे भी अगर देखें तो देखिए कि जो लोग इन कार्यों से जुड़े हुए रहते हैं, उनके पास सारे दुनिया जहान की खबरें रहती हैं, वो सारी चीज़ों को अपडेट रखते हैं। कुछ इसी तरह की चीज कुछ इसी तरह का इशारा जो है प्रेमचंद अब करना चाह रहे हैं और ये इशारा जो है करके वो बताना चाहते हैं कि कैसे जो भ्रष्ट जो अधिकारी वर्ग जो है, वो भ्रष्ट अधिकारी वर्ग किस प्रकार से आ, सारी खबरें रखते हैं। तो अब उसकी समझ में आ गया कि चौधरी के पास इतना धन क्यों है और क्यों उनका इतना सम्मान है। ये चीज देखिए कि किस तरीके से उन्होंने इशारा किया है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आ, सुनाई दे रहा होगा। अभी तक जो है मैं एक बार देख लूँ कि कुछ कहीं कनेक्टिविटी का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आ, किसी व्यक्ति का कोई इस तरह का कमेंट तो नहीं आया जिसके अंदर ये लगे कि हाँ अभी तक किसी ने कमेंट नहीं किया। दिव्या ने किया है कि टेंथ क्लास, लेकिन उसको जो है प्रार्थना मिश्रा ने रिप्लाई कर दिया कि इन्होंने इलेवेंथ क्लास चल रही है। बिल्कुल देखिए, आप लोग से अनुरोध है कि जो हम बाकायदा उसको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखते हैं। ऊपर जो अगर आप देखेंगे वाल के ऊपर लिखा हुआ होता है लाइव वीडियो के ऊपर कि कौन सी क्लास का कौन सा चैप्टर यहाँ चल रहा है, आप लोग वो चैप्टर देखें और उसे देखकर ही आप उसके साथ अपने आप को कनेक्ट करें ताकि आप सही कक्षा के ऊपर जो है आप पहुँच सकें।
और वापस आपको बता रहे हैं कि लगभग सभी विषयों की कक्षाएँ जो हैं इस समय चल रही हैं, सबका टाइम टेबल जो है वो दिया हुआ है। इस टाइम टेबल को आप लगातार जो है वॉच करें ताकि आप क्लासेस से कनेक्ट रहें और आपको किसी प्रकार की कोई समस्या न आए। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या महसूस हो रही है तो आप यहाँ कमेंट बॉक्स के अंदर आप वो कमेंट कर दें ताकि हम उसे तुरंत जो है सॉल्व करके आपके समक्ष रख सकें। ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सब आपके फ़ायदे के लिए की जा रही हैं। अगर किसी प्रकार की आपको फिर भी कोई दिक्कत महसूस होती है तो प्लीज़ आप हमें यहाँ कमेंट बॉक्स के ऊपर छोड़ दीजिए ताकि वो कमेंट हम देख करके जो है आपको जो है समस्या का समाधान दे सकें। तो आगे हम अपनी कहानी को लेकर के बढ़ते हैं। अब उसकी समझ में आ गया था कि चौधरी के पास क्यों इतना धन है और क्यों उनका इतना सम्मान है। आगे चले, यह पुलिस लाइन है, यही सब कांस्टेबल कवायद करते हैं, रेटन फाए फॉ। रात को बेचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं, नहीं चोरियाँ हो जाए। आगे चलते हैं तो उन्हें पुलिस लाइन दिखाई देती है, वहाँ पर वो जो फायर करने की जो आवाज़ है, वो प्रेमचंद ने लिखा है, रिटर्न फाइव फॉ। रात को बेचारे घूम घूम करके पुलिस वाले पहरा देते हैं, अगर वो पहरा ना दें तो हो सकता है कि वहाँ चोरियाँ हो जाएँ। मोहसिन ने प्रतिवाद किया, यह कांस्टेबल पहरा देते हैं, तभी तुम बहुत जानते हो। अजी हजरत, यही चोरी कराते हैं, शहर के जितने चोर डाकू हैं सब इनसे मिले रहते हैं। रात को ये लोग चोरों से तो कहते हैं चोरी करो, आप दूसरे मोहल्ले में जाकर जागते रहो, जागते रहो, पुकारते हैं। जब ही इन लोगों के पास इतने रुपए आते हैं। ये जो पुलिस विभाग के अंदर जो है व्याप्त भ्रष्टाचार है, उसकी ओर प्रेमचंद जो है मोहसिन के इस कथन के माध्यम से इशारा करना चाह रहे हैं कि मेरे मामू एक थाने में कांस्टेबल हैं, बीस रुपया महीना पाते हैं। तनख्वाह कांस्टेबल की उस समय उतनी होगी, बीस रुपये महीना, लेकिन पचास रुपए घर भेजते हैं। अल्लाह कसम, मैंने एक बार पूछा था कि मामू आप इतने रुपए कहाँ से पाते हैं? हंसकर कहने लगे, बेटा अल्लाह देता है।
फिर आप ही बोले, हम लोग चाहें तो एक ही दिन में लाखों मार लाएँ, हम तो इतना ही लेते हैं जिसमें अपनी बदनामी न हो और नौकरी चली जाए। तो पुलिसिया विभाग के अंदर जो भ्रष्टाचार व्याप्त है, उस भ्रष्टाचार की ओर जो है प्रेमचंद इशारा करना चाहते हैं और इतना भी जो है वो लिखते हैं कि इन्हीं लोगों के इशारों पर जो है चोरियाँ होती हैं, नहीं तो अगर ये चाहें तो किसी भी तरीके से उस चीज़ को रोक सकते हैं। और मोहसिन अपने मामू के उदाहरण को दे करके इस बात को पुष्टि करता है। हामिद ने पूछा, यह लोग चोरी करवाते हैं तो कोई इन्हें पकड़ता नहीं? कि अगर ये लोग चोरी करवाते तो इन्हें कोई पकड़ता क्यों नहीं है? मोहसिन उसकी नादानी पर दया दिखाकर बोला, अरे पागल, इन्हें कौन पकड़ेगा? पकड़ने वाले तो यह लोग खुद हैं, लेकिन अल्लाह इन्हें सजा भी खूब देता है कि ये लोग हैं, इनको कौन पकड़ेगा? ये तो खुद ही पुलिस है, तो इनको तो कोई पकड़ नहीं पाता, पुलिस वाले तो पकड़ेंगे क्या इनको? लेकिन वो कहता है कि इनको सजा जो है वो अल्लाह देता है। हराम का माल हराम में जाता है। थोड़े ही दिन हुए मामू के घर में आग लग गई, सारी लई पूंजी जल गई, एक बर्तन तक न बचा। कई दिन पेड़ के नीचे सोए, अल्लाह कसम पेड़ के नीचे, फिर न जाने कहाँ से एक सौ कर्ज लाए तो बर्तन भांडे आए। कि फिर कहीं जाकर के एक सौ रुपए का कर्ज जो है वो उन्होंने लिया, तब कहीं जाके घर के अंदर उनके बर्तन भांडे आए। तो जो चोरी का जो माल है वो कहते हैं कि अगर ईमानदारी से आप कमाएँगे तो वो आपके पास बचेगा, लेकिन चोरी से अगर आपने कुछ कमाया है तो वो आपका धन जो है वो किया गया धन संग्रह इसी प्रकार से किसी भी तरह आपका वेस्ट हो जाएगा। अतः व्यक्ति को ईमानदार रहना चाहिए, अपने कर्तव्य परायण जो है उसको होना चाहिए। इसी कर्तव्य परायणता की ओर जो है हामिद के माध्यम से प्रेमचंद इशारा करते हैं कि व्यक्ति को ईमानदारी के साथ अपना जीवन यापन करना चाहिए। हामिद, एक सौ तो पचास से ज़्यादा होते हैं, क्योंकि बच्चा है और पाँच छह साल का बच्चा है तो उसकी जो काउंटिंग है वो हो सकता है कि पचास तक है, इसलिए वो पूछता है कि एक सौ तो पचास से ज़्यादा होते हैं, कहाँ पचास कहाँ एक सौ, एक थैली भर होता है, सौ तो दो थैलियों में भी ना आए। कि कहाँ तो पचास रुपए हैं और कहाँ सौ, पचास रुपए एक थैली में आ सकते हैं, लेकिन सौ रुपए वो तो एक दो थैली में भी ना आए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से बारीक विश्लेषण जो है प्रेमचंद करते हैं बाल मनोविज्ञान का, कि कैसे दो छोटे बच्चे जो हैं वो इसी प्रकार की बातें कर सकते हैं। इसका चित्रण जो है प्रेमचंद ने यहाँ पर किया है।
अब बस्ती घनी होने लगी, ईदगाह जाने वालों की टोलियाँ नज़र आने लगी। एक से एक भड़कीले वस्त्र पहने हुए कोई इक्के तांगे पर सवार, कोई मोटर पर, सभी इत्र में बसे, सभी के दिलों में उमंग, ग्रामीणों का यह छोटा सा दल अपनी विपन्नता से बेखबर, संतोष और धैर्य में मगन चले जा रहा था। बच्चों के लिए नगर की सभी चीज़ें अनोखी थी। जिस चीज़ की ओर ताकते ताकते ही रह जाते और पीछे से बराबर हॉर्न की आवाज़ होने पर भी न चेतते, हामिद तो मोटर के नीचे जाते जाते बचा। तो अब धीरे धीरे सघन शहर की बस्ती की ओर वो बढ़ने लगे। आगे ईदजा, ईदगाह की तरफ़ जाने वाली टोलियाँ, बहुत सारे लोग जो है इधर ईदगाह में सम्मिलित होने के लिए जा रहे थे, जो टोले के अंदर, एक समूह के अंदर जो है जा रहे थे तो वो उनको दिखाई देने लगे। आपसे अनुरोध है कि लॉकडाउन चल रहा है और कोरोना का यह भयंकर संकट है, जिस तरीके से लोग यहाँ टोलियों में दिखाई दे रहे हैं, आपको इस तरीके से टोलियों में नहीं घूमना है, ना ही शाम को ना सुबह। आप घर में रहिए, एहतियात बरतिए, सावधानी बरतिए, तभी जाकर के हम इस कोरोना से लड़ पाएँगे। तभी जाकर के जो है सब जनजीवन हमारा सामान्य हो पाएगा। अनुरोध है, ये कुछ समय के लिए है। इस एहतियात को जितना हम बरतेंगे, जितनी हम सावधानी रखेंगे, उतना ही मानवता के लिए और हमारे जीवन के लिए बेहतर होगा। तो ध्यान रखें कि आपको इस तरीके से टोलियाँ बनाकर तो बिल्कुल भी जो है बाहर नहीं निकलना है, अपितु आपको लॉकडाउन के पीरियड में बाहर ही नहीं जाना है। तो लोग जो है दिखाई देने लगे, इत्र में बसे हुए लोग जो है अपने नए कपड़ों के ऊपर जो है वो इत्र छिड़कते आ रहे थे और उनके दिलों में उमंग थी, अपनी गरीबी से बेखबर, क्योंकि गाँव के बच्चे थे और बेखबर थे कि गरीब क्या होते हैं। गाँव के अंदर लगभग जो है कुछ व्यक्तियों को अगर छोड़ दें तो सबके हालात वैसे ही थे, इसलिए अपनी गरीबी से बेखबर ये बच्चे जो है और जा रहे थे। नगर जो है, शहर इनके लिए बड़ी अनोखी वस्तु थी, हर चीज़ को जो है ताकते हुए वो देखते और ताकते ही रह जाते। बराबर सड़क के ऊपर जो चलते हुए जा रहे हैं तो पीछे हॉर्न जो है वो गाड़ियाँ देती जाती, एक गाड़ी से मुश्किल से जो है हामिद बचा। सहसा ईदगाह नज़र आ गया और ठीक थोड़ी देर बाद में उन्होंने देखा तो सामने जो है ईदगाह था। ऊपर इमली के घने वृक्षों की छाया है। ईदगाह के ऊपर जो है इमली के घने वृक्षों की छाया, नीचे पक्का फर्श।
जिस पर जाजिम बिछा हुआ है। जाजिम मैट चटाई जो पूरे एक लंबी चौड़ी जो है लोगों के बैठने या सिजदा करने या नमाज़ पढ़ने के लिए जो नीचे बिछा दी जाती है, वो वहाँ पर बिछी हुई है। फर्श बेहद पक्का है और रोजेदारों की पंक्तियाँ एक के पीछे एक न जाने कहाँ तक चली गई हैं। और उस ईदगाह के अंदर जो रोजेदार जिन्होंने रोज़े रखे हैं, जो वहाँ पर रोज़े की नमाज़ जो है, वो ईद की नमाज़ जो है पढ़ने के लिए आए हैं, वो रोजेदार वहाँ पर एक के बाद एक लाइनें लगा करके जो है, वो पीछे तक लाइनें चले गई। यानी कि बहुत सारे लोग जो है वहाँ पर इकट्ठा हैं। पक्की जगत के नीचे तक जहाँ जाजिम भी नहीं है और लोग आते हुए जा रहे हैं, जहाँ जाजिम बिछा था वहाँ से वहाँ से नीचे भी जो है उतर गई है लाइनें और बहुत पीछे तक जो है लाइनें लगी हुई हैं। नए आने वाले आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते हैं, आगे जगह नहीं है, यहाँ कोई धन और पद नहीं देखता, इस्लाम की निगाह में सब बराबर हैं। इन ग्रामीणों ने भी वज़ू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए। वज़ू करना आप जानते होंगे कि अकबरी लोटे के अंदर भी आपने पढ़ा होगा और वैसे भी आपने सुना होगा, वज़ू नमाज़ पढ़ने के पूर्व जो हाथ पैर मुँह धो करके जो जाते हैं तो वो वज़ू करना कहलाता है। तो ये गाँव से ये भी चल करके जा रहे थे, मस्जिद के बाहर जो लोटे पानी रखे होंगे उनसे इन्होंने वज़ू किया और उसके बाद ये भी जो है चुपचाप जा करके पीछे एक लाइन के अंदर खड़े हो गए। एक साथ फिर आ, कितनी सुंदर संचालन, कितनी सुंदर व्यवस्था, लाखों सिर एक साथ सिजदे में झुक जाते हैं, फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ झुकते हैं और एक साथ घुटनों के बल बैठ जाते हैं। देखिए कितना खूबसूरत चित्रण जो है प्रेमचंद के द्वारा ईदगाह का किया गया है, किस सुंदर तरीके से जो है ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए जो काफ़ी संख्या में लोग एकत्रित हुए हैं, वो नमाज़ पढ़ रहे हैं और उसका संचालन जो है प्रेमचंद कहते हैं कि कितना अद्भुत है कि ये लोग एक साथ खड़े होते हैं, एक साथ बैठते हैं, एक साथ घुटनों के बल जो है हो जाते हैं। तो ये बेहद खूबसूरत दृश्य जो है प्रेमचंद को लगता है और कई बार यही क्रिया होती है जैसे बिजली की लाखों बत्तियाँ एक साथ प्रदीप हों। और ये क्रिया काफ़ी बार होती है और उनको प्रेमचंद को लगता है जैसे ऐसा लगता है कि बहुत सारी बिजलियाँ जो है उनकी जो बल्ब जो है एक साथ जो है वो जल उठे हों और एक साथ बुझ जाएँ।
यही क्रम चलता रहे, कितना अपूर्व दृश्य था जिसकी सामूहिक क्रियाएँ, विस्तार और अनंतता हृदय को श्रद्धा, गर्व और आत्मानंद से भर देती थी। मानो भ्रातृत्व का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। यहाँ ये जो आप देखेंगे कि प्रेमचंद ने ईद के त्योहार को जो है कहा है कि ये समस्त आत्माएँ मानो भ्रातृत्व की, भाईचारे की एक लड़ी के अंदर पिरो दिए गए हैं। इसलिए हमारे यहाँ माना भी जाता है कि ईद का जो त्योहार है वो मिलन का त्योहार है, लोग गले मिलते हैं, एक दूसरे को बधाइयाँ देते हैं। किसी प्रकार का कोई भेदभाव जो है ईद के त्योहार में कोई किसी से नहीं करता है। तो ये एक विशेष रूप से जो है त्योहारों का सौंदर्य जो है उसको देखने वाली बात है। जो आज के समय लोग एक दूसरे को भड़काने पर लगे हुए होते हैं, हमें किसी प्रकार के इस तरह के भड़काव में नहीं आना चाहिए। धर्मों के निवासी यहाँ भारत में हैं, हम सेकुलर राष्ट्र हैं, यहाँ सभी धर्मों के सभी उत्सवों को समान रूप से आदर दिया जाता है। होली दीपावली की तरह ईद भी जो है यहाँ मनाई जाती है। तो हमें एक दूसरे के साथ प्रेम और सद्भाव से जिस भ्रातृत्व की बात प्रेमचंद करते हैं, उसी भाई रहना है और ये हमें सीखना है। तो आज जो है कहानी का एक पैरा जो है यहाँ समाप्त होता है। आगे की कहानी को हम कल लेंगे, जहाँ नमाज के बाद बच्चे जो हैं वो मेले में जाएँगे, उसको अब हम कल देखेंगे। इससे बाद अगर मैं बात करूँ आप सभी से तो एक असाइनमेंट मैं जो है आप लोगों को देना चाहता हूँ। आप लोग जो हैं एक अनुच्छेद लिखें और अनुच्छेद का शीर्षक रखें, मेरा प्रिय लेखक प्रेमचंद। वापस मैं आपको बता रहा हूँ कि एक अनुच्छेद जो है, मैं चाहता हूँ कि आप लिखें, मेरा प्रिय लेखक प्रेमचंद। आप प्रेमचंद जी के बारे में पढ़िए और एक असाइनमेंट जो है ये आप लोगों के लिए है कि आप घर पर रह करके जो है आप इसे तैयार कर सकते हैं। विद्यालय खुलने के पश्चात जो है शिक्षक को जो है आप प्रस्तुत करें या आप डिजिटल रूप में भी जो है आप उनको जो है भेज सकते हैं। ये कहानी जो हम आपको बता रहे हैं, इस कहानी को भी आप पढ़ें। जब कहानी समाप्त हो जाएगी तो कहानी के सभी प्रश्नोत्तरों के ऊपर जो है हम चर्चा करेंगे और ये भी हम देखेंगे कि किस प्रकार जो है इसके सप्रसंग व्याख्या जो है वो की जाए। कुछ प्रसंग यहाँ हम आपके सामने रखेंगे और उनकी व्याख्या भी जो है हम यहाँ आपके समक्ष करेंगे। तो आप जो है लगातार अपडेट रहिए, आप देखते भी रहिए और किसी प्रकार का जो असाइनमेंट आपको अपने विद्यालय के माध्यम से आपके व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर अगर प्रेषित किया जाता है तो प्लीज़ आप उस के अकॉर्डिंग जो है आप अपना कार्य करें ताकि सुचारू रूप से इस लॉकडाउन की अवधि को जो है हम अधिक से अधिक लाभ उठा सकें। और अब मैं वापस एक बार जो है कमेंट्स की ओर आना चाहूँगा। मैं पुनः एक बार आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि आपकी जो भी शंकाएँ हैं, जो भी किसी प्रकार के आपको अगर डाउट होता है तो आप अपने डाउट्स को जो है वो आप यहाँ कमेंट बॉक्स के अंदर लिखिए। आप इसी क्लास के अंदर जो है आपके द्वारा किए गए कमेंट्स को हम देखते हैं, पढ़ते हैं और उसके ऊपर जो है हम आपको जो है रिप्लाई करने की कोशिश भी करते हैं। किसी प्रकार की कोई दिक्कत आएगी तो आप अपना जो है लिंक जो है हमें छोड़ दीजिए ताकि हम आपके लिंक के ऊपर जो है आपको जो है रिप्लाई कर सकें। पूर्णतः हिंदी की कक्षा जो है मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रही होगी। अपने फीडबैक के साथ जो है कृपया अवगत भी करवाएँ। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या अगर आपके सामने अगर आती है तो प्लीज़ आप लोग जो है ज़रूर बताएँ। और जो साथी मेरे वॉच कर रहे हैं, जो साथी इस वीडियो को देख रहे हैं, अनुरोध है अगर आपका किसी प्रकार का कोई सवाल है तो आप अपने सवाल जो हैं यहाँ कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिए। मैं कंटिन्यूस चेक कर रहा हूँ, अभी तक जो है आ, कोई नया सवाल जो है मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। और मनीष कुमार की तरफ से आया, गुड आफ्टरनून। हिमांशु शर्मा पूछ रहे हैं कि कौन सी क्लास सर? मैं इसी क्लास की बात कर रहा हूँ, ऐच्छिक हिंदी जो इलेक्टिव हिंदी के रूप में आप लोगों ने ली है या लेने वाले हैं, उस क्लास के अंदर जो है आपका पहला पाठ है ईदगाह, जो कहानी है मुंशी प्रेमचंद की। हिमांशु, हम ईदगाह पढ़ा रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अगर ऐच्छिक हिंदी के रूप में, इलेक्टिव हिंदी के रूप में ले रहे हैं तो आप देखें। मुकेश शर्मा जी ने आपको जवाब दिया है eleventh Hindi elective. Good, thank you Mukesh ji. हाँ, इसके अलावा अगर किसी छात्र की कोई शंका है तो आप जो है यहाँ रख सकते हैं। हिमांशु कुमार लिख रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का है सर। नहीं हिमांशु, ये इलेवेंथ क्लास है, इलेवेंथ क्लास की हिंदी जो है हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं। प्लीज़ आप जो हमारी वॉल है उसके ऊपर आप देख सकते हैं, वहाँ हमने बाकायदा लिखा भी है और अगर आप वीडियो से शुरू से कनेक्ट होते हैं तो आपको जो है समझ में भी आएगा कि किस प्रकार से जो है यहाँ पर जो है सभी विषयों की अलग अलग कक्षाएं चल रही हैं। जो अन्य साथी अगर किसी का कोई सवाल है तो प्लीज़ आप लोग जो है अपना सवाल जो है सामने रखें ताकि हम उसके जवाब दे सकें।
मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रेमचंद की कहानी ईदगाह आपको समझ में आ रही होगी। वापस मैं आपको बताना चाहूँगा, इस कहानी को अगर आप और अच्छे से समझना चाहते हैं तो दूरदर्शन के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर मैंने कल भी लिंक दिया था, आज भी मैं लिंक जो है यहाँ पर शेयर करूँगा। यूट्यूब के ऊपर एक प्रेमचंद के ऊपर एक सीरीज़ जो है दूरदर्शन ने चलाई थी, जिसका नाम उन्होंने तहरीर दिया था। और तहरीर के अंदर जो है बहुत सारी कहानियाँ, बहुत उपन्यास अंश जो हैं वो उनका नाट्य रूपांतरण करके जो है दूरदर्शन ने दिया था। ईदगाह का भी नाट्य रूपांतरण किया गया है, यह कहानी वहाँ पर है और आप उस कहानी को देख सकते हैं। कुछ और कमेंट आए, हिमांशु मैं ट्वेल्थ का हूँ सर, तो प्लीज़ आप ट्वेल्थ की जो क्लासेज चल रहे हैं वो आप लीजिए। संजय मलिक सर जो है ट्वेल्थ की क्लासेस ले रहे हैं और संजय मलिक सर भी जो है तीन से चार में लाइव होते हैं, तो आप जो है मलिक सर की क्लास के अंदर जो है अटेंड कीजिए ताकि आपको जो है वहाँ लाभ मिले। नमन अनमोल लिखते हैं कि ऑनलाइन क्लास टेंथ कब शुरू होगी इंग्लिश की? मंडे से जो है आपकी क्लासेज स्टार्ट होंगी और जिसका लिंक जो है यहाँ दिया गया है और जो लिंक आपको यहाँ इससे भी शेयर किया जाएगा, वहाँ पर KVS R O Delhi live secondary, जैसे यह जो लिंक है KVS R O Delhi live senior secondary, ऐसे ही KVS R O Delhi live secondary का जो फेसबुक पेज है उसके ऊपर मंडे ऑनवर्ड्स कक्षा नौ एवं कक्षा दस की कक्षाएँ जो हैं प्रारंभ होंगी। तो आप जो है वहाँ पर अपनी कक्षाओं को जो है ज्वाइन करें। मंडे से जो है कक्षा नौ और दस के छात्र भी तैयार रखें, उनकी सभी सब्जेक्ट की कक्षाएँ जो हैं वहाँ पर जो है चलेंगी। नमन के अलावा अन्य किसी का जो है नमन अनमोल, प्लीज नमन मैंने आपको रिप्लाई कर दिया है। आ, इनके अलावा अगर किसी का कोई सवाल है तो आप यहाँ रखें ताकि हम उसको जवाब दे सकें। तो साथियों, आज की कक्षा उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को पसंद आई होगी। कृपया फीडबैक जरूर दें ताकि जो बदलाव हमें अपेक्षित अपने अंदर जो करने चाहिए वो हम करें। और इस तकनीक को जो है हम लोग अपना रहे हैं और दिनों दिन इस तकनीक को हम लोग बेहतर करने की कोशिश में हम करेंगे कि आपको सब कुछ जो है स्पष्ट हो। तो मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो जो है मैं लाइव यहाँ चला सकूँ। तो आज के लिए बहुत बहुत thank you, धन्यवाद।